हेलो दोस्तों, हिंदी मिरर पर फिर से आपका स्वागत है। चलिए दोस्तों, आगे के प्रश्न हम आपके शुरू करते हैं। कल आपको बताया था कि हम आपको सिक्सटी क्वेश्चंस करा रहे हैं, लेकिन हम सिक्सटी नहीं, आपको सिर्फ फिफ्टी क्वेश्चंस करा रहे हैं। कल आपके ट्वेंटी टू से फिर थर्टी वन आ चुका था, थर्टी वन से लेकर अब थर्टी टू से लेकर आपको सिक्सटी क्वेश्चंस कराएंगे। इस प्रकार से आपके फिफ्टी क्वेश्चन से ज़्यादा ही बन जाएंगे, लगभग ये फिफ्टी फाइव के आसपास क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। अगर निबंध से संबंधित आपको और भी कंटेंट चाहिए और भी प्रश्न चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, जिससे क्या होगा, हमें पता रहेगा कि आपको और भी तैयारी की ज़रूरत है, यानी कि और भी मॉक टेस्ट यानी कि प्रिपरेशन के लिए आपको क्वेश्चंस की ज़रूरत है, तो और तैयारी आपको हिंदी मिरर की तरफ से कराई जा सकती है। लेकिन उससे पहले आपको कमेंट करना है। और अगर वीडियो पसंद आती है तो एल प्लस एस ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आप जैसे ही स्टूडेंट कहीं हैं जो UGC NET Hindi से तैयारी कर रहे हैं, उन तक ये कंटेंट पहुंचे और आपकी तरह उनका भी पेपर अच्छे से अटैम्प्ट हो पाए। चलिए शुरू करते हैं आगे के प्रश्न। कछुआ धर्म मारसी मोही कुठाव निबंध के रचनाकार हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी, गोविंद नारायण मिश्र, श्यामा मुखर्जी, इनमें से कोई नहीं, तो इसको तो एलिमिनेट हम कर देंगे। आगे देखते हैं इन प्रश्नों के आंसर क्या जा रहे हैं। आपने सोच लिया होगा थर्टी टू का आप आंसर अगर लगा रहे हैं ए चंद्रधर्मा शर्मा गुलेरी, तो बिल्कुल सही है, यही इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रधर्मा गुलेरी द्वारा रचित निबंध नहीं है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा रचित निबंध कौन सा नहीं है? कछुआ धर्म मारसी मोही कुठाव, ये तो अभी आपने जान ही लिए। अमंगल के स्थान काव्य और कला, अमंगल के स्थान भी इन्हीं का है, ठीक है, इसको भी नोट डाउन कर लीजिए। काव्य और कला ये इनका नहीं है, ये महादेवी जी के द्वारा लिखा गया है। अब आते हैं आपके गुलेरी जी की भाषा कैसी है? प्रौढ़ है, परिमार्जित है, विषयानुकूल है, या फिर ये सभी हैं? तो थर्टी फोर का आपका आंसर क्या जा रहा है? अगर आपने लगाया है प्रौढ़ है तो बिल्कुल सही है, गुलेरी जी की भाषा जो है प्रौढ़ भाषा में आती है। अब है गोविंद नारायण मिश्र के निबंध किसमें संग्रहित हैं? आपके सिलेबस में नहीं है गोविंद नारायण मिश्र, लेकिन फिर भी पढ़ लीजिए क्योंकि आउट ऑफ सिलेबस भी प्रश्न बनते हैं। जैसे निबंध आपके सिलेबस में है, आपने देखा होगा कि एक जगह तो आपके निबंध पर्टिकुलर दे दिए गए हैं कि ये ये निबंध आपसे पूछे जाएंगे, ये ये नाटक आपसे पूछे जाएंगे, लेकिन एक सिलेबस में आपकी जो यूनिट है उसमें सिर्फ नाटक नाम दिया गया है, निबंध नाम दिया, यानी कि अन्य विधाएं नाम दिया गया है। तो अन्य विधाएं जहाँ पर दिया गया है वहाँ पर किसी का भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, है ना। तो आंसर सोच लीजिए, गोविंद निबंध माला, गोविंद निबंध वली, या फिर गोविंद सारणी, गोविंद डायरी। तो थर्टी फाइव का आंसर अगर आप सोच रहे हैं बी गोविंद निबंधावली, तो बिल्कुल सही है, बिल्कुल आसान है और अगर आप इसको प्रश्न आता है एग्जाम में तो आराम से आप इसको कर सकते हैं। पंडित पदम सिंह शर्मा का निबंध संग्रह है पदम पराग, पदम मंजरी, ए बी दोनों, पदम निबंधावली। तो थर्टी सिक्स का अगर आंसर सोच रहे हैं सी ए बी दोनों, तो बिल्कुल सही है। पदम सिंह शर्मा का पदम पराग भी है, पदम मंजरी भी है।
अब आते हैं आपके, अरे ये ट्वेंटी टू के क्वेश्चंस यहाँ पर कैसे आ गए हैं? फिर तो आपके पूरे सिक्सटी क्वेश्चंस ही तैयार हो जाएँगे, है ना? चलिए देखते हैं आगे का प्रश्न आपका। ये बीच में प्रश्न आपके आ गए हैं। यहाँ पर आपके ख़त्म हुए थर्टी सिक्स, फिर यहाँ पर है थर्टी सेवन। चलिए देखते हैं। पंडित पदम सिंह शर्मा ने कैसे निबंध लिखे? विचारात्मक, भावात्मक, संस्मरणात्मक या फिर ये सभी? तो पदम सिंह शर्मा ने जो निबंध लिखे हैं थर्टी सेवन का आपका आंसर जाएगा डी। इन्होंने सभी प्रकार के निबंधों को लिखा है, विचारात्मक भी, भावात्मक भी, संस्मरणात्मक भी, ठीक है, तीनों ही प्रकार के निबंध इन्होंने लिखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुझे मेरे मित्रों से बचाओ निबंध के लेखक हैं श्याम सुंदर दा, पंडित पदम सिंह शर्मा, राम सिंह शर्मा, या इनमें से कोई नहीं, तो इसको तो एलिमिनेट कर देते हैं। अब बचे हैं तीन हमारे पास लेखक, इनमें से कौन से हो सकते हैं? तो थर्टी एट का आपका बी जा रहा है पदम सिंह शर्मा, ठीक है, इनके द्वारा ये लिखा लिखा गया है मुझे मेरे मित्रों से बचाओ, है ना। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पर, बाबा श्याम सुंदर दास के निबंधों का विषय है मनोरंजन, गंभीर, हास्य व्यंग, सामाजिक। कौन से विषय को लेकर इन्होंने निबंधों को लिखा है? किसने? बाबू श्याम सुंदर दास जी ने। तो इसका आंसर का अगर आपने सोच लिया है बी, गंभीर विषयों को लेकर लिखा है, तो बिल्कुल सही है आपका आंसर अगर बी है तो लगा लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस निबंधकार ने मानवतावादी विचारों को अपने निबंधों के माध्यम से व्यक्त किया है? तो किसने किया है? बाबू गुलाब राय ने, सरदार पूरण सिंह ने, चंद्रधर्म शर्मा गुलेरी ने या फिर श्याम सुंदर दास जी ने? तो मानवतावादी विचारों को जो अभिव्यक्त किया है वह किया है सरदार पूर्ण सिंह ने। और इनके निबंध की संख्या कितनी है ये आपके सिलेबस में भी है इनका एक निबंध, लेकिन इनके निबंध कितने हैं आपको बताना है। चलिए हम थोड़ा हिंट दे देते हैं, छः हैं या फिर सात है, बताइए कितने हैं, या फिर पाँच हैं। इन तीनों संख्या में से इनके निबंध कितने हैं? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा निबंध अध्यापक पूर्ण सिंह का नहीं है? चलिए तीन तो आपको यहीं पता चल गए हैं, कन्यादान, मजदूरी, प्रेम और आचरण की सभ्यता इनके तीन हैं। लज्जा और ग्लानि इनका नहीं है, ये किसका है? रामचंद्र शुक्ल जी का है। और रामचंद्र शुक्ल जी का जो निबंध संग्रह है पता है ना किसमें है? चिंतामणि भाग एक दो कितने निबंध है उसमें अलग अलग भी पढ़ने हैं और आपके सिलेबस में भी है, ठीक है। बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए क्योंकि निबंध जो टॉपिक है आपका यहाँ से प्रश्न काफ़ी बनते हैं, क्योंकि हम लोग जो हैं ज़्यादातर उपन्यास पढ़ते रहते हैं, नाटक पढ़ते रहते हैं, कहानी पढ़ते रहते हैं, लेकिन निबंध की तरफ हम कम ध्यान दे पाते हैं, लेकिन प्रश्न यहीं से ज़्यादा बनते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शिव शंभू के चिट्ठी संग्रह में व्यंग किया गया है किस पर? अंग्रेज अधिकारियों द्वारा किए गए भारत विरोधी कार्य पर, अंग्रेज की भेद नीति पर, भारतीयों की गुलामी एवं लाचारी पर, या फिर उपरोक्त सभी। तो अब हम इसको एलिमिनेट नहीं करेंगे क्योंकि ये आपका आंसर जा रहा है, यहाँ पर ये चारों ही तीनों ही ऑप्शन हैं।
निम्न में से कौन सा शिव शंभू का चिट्ठा में संग्रहित नहीं है? अभी देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पर शिव शंभू के चिट्ठे से बना गया, तो अब यहाँ पर दूसरा बन चुका है, तो दोनों को रिलेटेड करके आप पढ़ सकते हैं। श्रीमान का स्वाग पीछे मत फेंकिए, आशाकांत काव्य में रहस्यवाद। तो 43 का अगर आप आंसर सोच रहे हैं डी काव्य में रहस्यवाद, तो यह नहीं है, बल्कि श्रीमान का स्वागत ये अलग से है, आशा का अंत है, पीछे मत फेंकिए ये भी उनके संग्रह में संग्रहित है। कौन से में? श्री शंभू के चिट्ठा में। काव्य में रहस्यवाद किसका है? बिल्कुल अभी अभी जिक्र किया था हमने, बताइए जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्री शंभू के चिट्ठे से ही। ये चिट्ठे तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड कर्जन को संबोधित करके लिखे गए। इस वाक्य में चिट्ठे में से क्या संबंध है? श्री शंभू के चिट्ठे से पत्र और खत है, पत्र और चिट्ठे है, या फिर ये सभी हैं? तो 44 का बिल्कुल सही आपने पहुंचाना है, श्री शंभू के चिट्ठे हैं, है ना। क्योंकि यहाँ पर इस तरह का कुछ नहीं दिया गया है कि ये चिट्ठे किसका संबंध है, तो यहाँ पर ये चिट्ठे से संबंध श्री शंभू के चिट्ठे से ही है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस निबंध में हल चलाने वाले किसान को स्वभाव से साधु, त्यागी तथा तपस्वी बताया गया है? बिल्कुल जस्ट अभी समझाया था इनके निबंधों के बारे में हमने। तो मजदूरी प्रेम है, कन्यादान है, आचरण की शपथ है, या फिर पवित्रता है। तो 45 का अगर आप सोच रहे हैं मजदूरी और प्रेम, तो बिल्कुल सही है। इसमें उन्होंने किसके बारे में? किसान के स्वभाव के, जो साधु से है, त्यागी है और तपस्वी है, है ना। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मजदूरी और प्रेम से संबंधित है। मजदूरी प्रेम के माध्यम से लेखक ने किसकी भर्त्सना की है? किसकी भर्त्सना की है? मनुष्य की, मशीनों के प्रयोग की, व्यापारियों की, मजदूरों की। तो जल्दी से सोच लीजिए आंसर आप इसका क्या सोच रहे हैं। तो अगर आपने सोचा है 46 का आंसर बी, तो बिल्कुल सही है। मशीनों के प्रयोग से उन्होंने कहा कि मशीनों के प्रयोग बढ़ जाते हैं तो क्या होगा, मजदूरी ख़त्म हो जाएगी और जो काम हाथों से होता है वो ख़त्म हो जाएगा, है ना। निम्नलिखित में से पढ़िए इसको, बहुत अच्छा निबंध है इनका। कौन सा निबंध अध्यापक पूर्ण सिंह का है? अमेरिका का मस्त योगी वॉल्ट हिटमैन, भारतीय साहित्य की विशेषताएं, कछुआ धर्म, मकरंद। तो कछुआ धर्म तो हो नहीं सकता क्योंकि अभी अभी आपको इसके बारे में समझाया गया था। अब बचे हैं तीन, तो सोच लीजिए इनमें से आप कौन सा सोच रहे हैं। 47 का अगर आपने सोच लिया है ए, अमेरिका का मस्त योगी वॉल्ट हिट हिटमैन, तो बिल्कुल सही है। ये अध्यापक पूर्ण सिंह जी का निबंध है। किस निबंधकार के निबंधों को हिंदी निबंध का आदर्श कहा जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है, टिक किया हुआ है। शांति प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नगेंद्र, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो किस निबंधकार के आदर्श कहा जाता है? तो 48 का अगर आप सोच रहे हैं क्या सी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, तो बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध इनमें से कौन सा है?
बिल्कुल अभी अभी मैंने जब ऊपर हम कर रहे थे क्वेश्चन, वहाँ मैंने समझाया भी था, वो प्रश्न आपका यहाँ बन चुका है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संकलन निम्न से कौन सा है? आचार्य विकारण, रसाकटेक, चिंतामणि, रसज्ञ रंजन। तो 49 का आपका आंसर मैंने बताया था चिंतामणि, और ये दो भागों में विभक्त है ना। पहले भाग में कितने निबंध है वो भी आपको पता होना चाहिए, और भाग दो में कितने निबंध है वो भी आपको पता होने चाहिए, क्योंकि प्रश्न वहाँ से भी बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोविकार संबंधी निबंध इनमें से किस लेखक ने लिखे हैं? हरिशंकर परसाई, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रताप नारायण मिश्र। तो फिफ्टी का आंसर तो बिल्कुल सही आपने पहचाना, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, लेकिन मैंने कहा दो भागों में विभक्त है, कौन से भाग में ही आता है ना। चलिए देखते हैं कविता क्या है, किस प्रकार का निबंध है, ये भी उन्हीं का है। मनोविकार संबंधी, सैद्धांतिक समीक्षा संबंधी, व्यवहारिक समीक्षा संबंधी, या इनमें से कोई नहीं तो एलिमिनेट कर दीजिए। लेकिन 51 का अगर आप आंसर सोच रहे हैं बी सैद्धांतिक समीक्षा संबंधी, तो बिल्कुल सही है। एक यहाँ पर हो गए मनोविकार संबंधी निबंध, एक हो गए सैद्धांतिक समीक्षा संबंधी निबंध। अब ये अच्छे से थोड़ा डीपली पढ़ लीजिए इनको, है ना। अब आते हैं विचार विधि में किसके निबंध संग्रहित हैं? रामचंद्र शुक्ल, महावीर प्रसाद द्विवेदी, विद्यानिवास मिश्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो 52 का भी आंसर रामचंद्र शुक्ल ही जाएगा, ठीक है। अब आते हैं रामचंद्र शुक्ल जी का प्रथम प्रकाशित निबंध कौन सा है? श्रद्धा, भक्ति, करुणा, उत्साह या फिर साहित्य। इसका मतलब इनके चारों ही निबंध हैं ये, है ना। अब ये चारों निबंध कौन से भाग में आते हैं ये भी पढ़ लेना। 53 का आपका डी साहित्य, प्रथम निबंध प्रकाशित निबंध साहित्य, है ना। आचार्य शुक्ल के निबंध 1930 ईस्वी में विचार विधि नाम से प्रकाशित हुए थे। वे बाद में किस नाम से प्रकाशित हुए? चिंतामणि भाग एक दो, साधारीकरण व्यक्ति वैचित्र्यवाद, लोकमंगल की साधनावस्था, विचार प्रवाह। तो 54 का आपने सोचा है आंसर चिंतामणि भाग एक दो, तो बिल्कुल सही है। और ये जो निबंध है ये इनके अंतर्गत आते हैं, इन पाठ के अंतर्गत। निम्नलिखित में से कौन सा निबंध व्यवहारिक संबंधी निबंध है? ईर्ष्या, क्रोध, जायसी ग्रंथावली की भूमिका, इनमें से कोई नहीं, तो इसको तो एलिमिनेट कर दीजिए। अब तीन में से हमें देखना आंसर कौन सा जाएगा। तो 55 का अगर आपने सोचा है सी जायसी ग्रंथावली की भूमिका, तो बिल्कुल सही है, ये भी वहीं पर है पार्ट वन पार्ट टू में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा निबंधकार शुक्ल युग का है? माखनलाल चतुर्वेदी, माधव प्रसाद मिश्र, पदम सिंह शर्मा, जगन्नाथ प्रसाद चतुर्वेदी। शुक्ल युग का यहाँ पर बताना है कौन से निबंधकार हैं। अगर सोचा है माखनलाल चतुर्वेदी तो बिल्कुल सही है, ये जो है किसके हैं? शुक्ल युग से हैं। भावुकतामयी शैली में निबंधों की रचना किसने की है? डॉक्टर गुलाब राय, पीताम्बर नाथ बड़थवाल, माखनलाल चतुर्वेदी, राहुल सांकृत्यायन।
भावुकतामय शैली में, ठीक है। फिफ्टी सेवन का आपने आंसर सोच लिया है सी, माखनलाल चतुर्वेदी, तो आप बिल्कुल सही जा रहे हैं। पदुमलाल पन्नूलाल बख्शी द्वारा रचित निबंध संग्रह है पंचपात्र, विश्व साहित्य, मकरंद बिंदु या फिर ये सभी, तो फिफ्टी एट का आपका डी जाएगा, ये सभी। इस तरह के जो आंसर होते हैं बहुत ही अच्छे होते हैं, क्योंकि इसके साथ हमें एक साथ तीन चीज़ों का पता चल जाता है। तो पद्मनाभ पुन्नालाल बख्शी के आपको तीन निबंध पता चल गए हैं, ठीक है। अब चलते हैं आगे। शांति प्रिय द्विवेदी के निबंधों की विषय वस्तु निजी जीवन, व्यक्तिगत समस्याएं, ए बी दोनों, राजनीतिक समस्याएं। तो मैंने अभी समझाया था कि इस तरह के आंसर जब बनते हैं तो बहुत अच्छे होते हैं, ए बी दोनों ही जाएंगे। निम्नलिखित में से किसके निबंधों में भावुकता व आत्मीयता की प्रधानता है? शिवपूजन सहाय, शांति प्रिय द्विवेदी, डॉक्टर गुलाब राय, इनमें से कोई नहीं, तो इसको तो एलिमिनेट कर दीजिए। तो सिक्सटी का अगर आपने आंसर सोचा है बी शांति प्रिय द्विवेदी, तो बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा निबंधकार भाषा के जादूगर के रूप में विख्यात है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आता है एग्जाम में। शिवपूजन सहाय, रघुवीर सिंह, शांति प्रिय द्विवेदी, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। तो सिक्सटी वन का अगर आपने सोचा आंसर ए शिवपूजन सहाय, तो बिल्कुल सही है। इनको भाषा के जादूगर के रूप में जाना जाता है और ये प्रश्न अक्सर पूछा भी जाता है। चलिए लास्ट क्वेश्चन, इसको पढ़ लीजिए। कुछ निबंध संग्रह के रचनाकार हैं कुछ। अब ये प्रश्न का आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में, ये आपके लिए जो है सरप्राइज क्वेश्चन है, इसके लिए आपको आंसर देना है, ठीक है। और इस प्रकार से अगर वीडियो पसंद आई है तो एल करना है, एस करना है, प्लस सी करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, साथ में कमेंट भी करना है। बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, अगर आपने लाल बटन नहीं दबाया है तो दबा कर जाइए, क्योंकि इसका जो निबंध का आपका आज पाठ ख़त्म हो चुका है, लेकिन अगर आपको लगता है कि और भी आपको रिक्वायर है तो बना दी जाएगी। इसके बाद आपकी यूनिट टेन से क्वेश्चन, जिसमें आपकी अन्य विधाएँ हैं, जिसमें आत्मकथा है, जीवनी है और भी बहुत से क्वेश्चंस उसमें बनेंगे, तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ और अपनी तैयारी ऐसे ही करते रहिए अपने UGC NET को क्वालिफाई करने के लिए, और हिंदी मिरर के साथ अपना प्यार और साथ ऐसे ही बनाकर रखिए, जिससे आप लोगों का साथ और हमारा साथ आगे तक चलता रहे।